नमस्कार दोस्तों, मैं अमित स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार ssc lab पर। अगर आप में से कोई बच्चा नया है जो इस वीडियो को पहली बार देख रहा है या चैनल पर पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा फॉर द फ्री क्लासेस। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, अंडर ग्रेजुएट लेवल के लिए जो बच्चे फॉर्म भर रहे हैं उनको कौन सा जोन भरना सेफ रहेगा, कहाँ से भरेंगे तो सिलेक्शन के ज़्यादा चांस होंगे, और जोन को चुनते समय कैसे चुनना है, मतलब क्या क्राइटेरिया रखें, किन चीज़ों का ध्यान रखें कि बाद में आपको दिक्कत ना आए। तो सबसे पहली चीज़ तो ये मैं आपको बता देता हूं कि जो ग्रेजुएशन लेवल के अंदर वैकेंसीज है और यहाँ है लगभग वन थर्ड वैकेंसी है, और फॉर्म जो है वो वन थर्ड नहीं है। अगर मान लो लगभग 25 लाख के आसपास फॉर्म जो है वो ग्रेजुएशन वाले में भरे गए हैं, तो यहाँ पे भी आप लोगों को तकरीबन तकरीबन उतने ही फॉर्म देखने को मिल जाएंगे, तकरीबन तकरीबन उतने ही फॉर्म या उससे भी ज़्यादा हो सकते हैं। तो इसलिए कॉम्पिटिशन तो भाई साहब कट थ्रोट है, गला काट कॉम्पिटिशन होने वाला है, इस बात में कोई दो राय नहीं है। क्योंकि आपको ये पता है कि चाहे आप किसी भी जोन की बात करें, चाहे आप किसी भी जोन की बात करें, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि सेफ जोन कौन सा है, सबसे पहले मैं आप लोगों से पूछता हूं भाई, सेफ जोन का मतलब क्या होता है? सेफ जोन है जहां पे जल्दी सिलेक्शन हो जाए, इसी को सेफ जोन बोलते होंगे। तो जल्दी सिलेक्शन होने के लिए ये जरूरी नहीं है कि जहां पे वैकेंसी सबसे ज्यादा है वहीं आपका फॉर्म भरने से जल्दी सिलेक्शन होगा। देखो सिलेक्शन आपका आसान तब होगा जब आप कट ऑफ को पार करेंगे, और कट ऑफ ही अगर वहां पर हाई रह रही है तो फिर आपका कोई मतलब नहीं रह जाता। आपको ये चुनना है कि आपकी तैयारी कितनी है, आपकी तैयारी बहुत शानदार लेवल की है, एवरेज लेवल की है, या फिर आपकी तैयारी जो है बहुत नॉर्मल सी है, मतलब मतलब नाम मात्र के बराबर है। तो आपको उस हिसाब से अपना जोन चुनना है, है ना। ये नहीं कि वैकेंसी ज्यादा वहां तो वहां जोन चुन लो, नहीं, ये बात गलत है। ऐसे अपने जोन का सिलेक्शन ना करें। फिर आप 60 से 70 नंबर लाने वाले हैं, 70 से 80 नंबर वाले बच्चे हैं, या फिर 80 प्लस नंबर लाने वाले बच्चे हैं। देखो जो 80 प्लस नंबर लाने वाला बच्चा है ना, वो कोशिश करे, घर में नौकरी करने का अपना अलग मजा है। आप अगर जाके 2000 किलोमीटर दूर ऐसी जगह पे नौकरी करते हो जहां पे आपको भाषा तक समझ में नहीं आती है, घर पे आने के लिए आपको अच्छा खासा खर्चा चाहिए, 20 बार सोचना पड़े घर पे आने से पहले, तो एक जीवन जो है ना, अभी तो है कि नौकरी लग जाए लग जाए कैसे भी, और बाद में बहुत सारी चीजें होती है यार, मैं आपको बता रहा हूँ पर्सनल एक्सपीरियंस से। तो 80 प्लस अगर आप लेकर आ रहे हैं तो आप ये है कि अपना नियरेस्ट जोन, नियरेस्ट जोन चुने अगर वहां पे। अच्छा, अब ये नहीं है कि तुरंत नियरेस्ट जोन आपने चुन लिया, अगर वहां पे वैकेंसी कितनी, सबसे पहले ये, और वैकेंसी से ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपकी यहाँ पर कैटेगरी में वैकेंसी कितनी है। मान लो आप जनरल से हो, कहीं पे वैकेंसी आपके आसपास में बहुत अच्छी है, है ना, 300 400 है, 500 500 है, लेकिन आपकी जो वैके अब वो है ना कैटेगरी, मान लो यूआर के अंदर बहुत कम वैकेंसी है, तो वहां पे दिक्कत आ जाती है, ठीक है, वहां पे दिक्कत आ जाती है। या फिर हो सकता है कि आपकी कैटेगरी में वो वैकेंसी ना हो जो आपको चाहिए, है ना। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है कि अगर आपके आसपास है, आप अच्छा स्कोर कर पा रहे हैं, अच्छा, तो आप इसको चुनेगा देख करके, ठीक है। अच्छा, अब सर हम क्या करें, बाकी के लोग जो एवरेज हैं या फिर एवरेज से भी कम है, आपको वहां पर चुनना चाहिए जहां पर पर सीट के अंदर कम लोग फाइट कर रहे हैं।
कम लोग, चाहे वो कोई भी जोन हो, दूर हो, पास हो, अगर नौकरी चाहिए तो फिर आप पर सीट कंपटीशन जहां पे कम है, अगर पर सीट कंपटीशन कम होगा तो कहीं ना कहीं कट ऑफ आप लोगों की सही जाएगी। जैसे मैं ग्रेजुएशन की बात करूं, अगर मैं ग्रेजुएशन की बात करूं तो आप यहाँ पे देख रहे हो पटना के अंदर क्या कंपटीशन है, 990, लगभग हजार बच्चे एक पोस्ट के लिए, और पटना जैसी जगह पे हर बच्चा पढ़ने वाला है। आप प्रयागराज में देख लो, है ना, यही हाल चाल है। आप चेन्नई के अंदर देखेंगे तो आप कितना मिलेगा आपको, दो सौ बावन, क्योंकि वहां पे, अच्छा ये तो आपका उसका है, है ना, तो इसका मतलब आपका यहाँ पर जो है ना, जो सारी चीजें हैं आपको इस तरह से देखनी है, इस तरह से समझनी है कि कंपटीशन आपका कहाँ पर ज्यादा है, कहाँ पर कम है, है ना। अगर आप यहाँ पे देखें कोलकाता में तेरह सौ बयासी है, तो यहाँ पे एक सौ अस्सी कंपटीशन है, आप जा सकते हो। मुंबई में कंपटीशन दो सौ छह, ऐसा नहीं कट ऑफ बहुत कम जाएगी, कट ऑफ बहुत कम नहीं जाएगी, मतलब ये है ना हाई कट ऑफ वाले ही हैं एक तरीके से जोन, लेकिन आप लोग यहाँ पर जाएंगे तो अगर आपकी खुद की कैटेगरी के अंदर वैकेंसी अच्छी है तो आप यहाँ से भर सकते हो। लेकिन मेरा मानना यही है कि आप लोग अपना नियरेस्ट जोन चुनने की कोशिश करें और उसके हिसाब से मेहनत करें। जोन सेफ कोई भी नहीं है इस समय पर अगर देखा जाए तो, क्योंकि इतनी कम वैकेंसी है, हर जगह ही मार धाड़ चल रही है। अगर आप अंडर ग्रेजुएट का डेटा देखें तो यहाँ पे अभी तक जो चीजें हैं, लगभग 16 लाख के आसपास फॉर्म जो है आप लोगों के इक्कीस अक्टूबर तक ही भरे जा चुके हैं। अभी ये 27 अक्टूबर तक मान के चलो कि 25 लाख प्लस हो जाएंगे, यानी कि ग्रेजुएशन वाले से ज्यादा फॉर्म इसके अंदर भरे जाने वाले हैं। अब यहाँ पे आप देख रहे हो 625, कौन सा जोन है यहाँ पे आप लोगों का, तिरुवनंतपुरम, यानी कि इतना हाई कट ऑफ वहां पे पहुंचने वाला है, बहुत ज्यादा। उसके बाद अगर आप देखें यहाँ पे तो आपको 500 मिल जाएगा कहाँ पे, मालदा में 500 कंपटीशन चल रहा है। और ये देखो सब आठ सौ बासठ का कंपटीशन आपको भोपाल में दिखाई दे रहा है, ठीक है, आठ सौ पचास का कंपटीशन आपको गोरखपुर में दिखाई दे रहा है। यानी कि देखो जहां पे वैकेंसी कम है वहां पे अपने आप ही कंपटीशन ज्यादा होने वाला है। तो आप कोशिश ये करें, जैसे मान लो आप ये है, यहाँ पे सब ज्यादा वैकेंसी है, मान लो मुंबई है, तो मुंबई में फॉर्म भी तो कितने भरे गए हैं, दो लाख तीस हजार, कंपटीशन वहां पर भी अच्छा खासा पहुंच गया है। तो हर बच्चा क्या सोचता है कि यहाँ पे मेरे मतलब कम कंपटीशन है तो मैं यहाँ से फॉर्म भर दूं। सीधा सा एक अपने वो रखो क्राइटेरिया, सीधा सा एक क्राइटेरिया रखो। सबसे पहले तो ये चुनो आप, सबसे पहले तो ये चुनो कि आप इनमें से कौन से में आते हो, ठीक है। अगर आप इसमें आते हो तो आप अपने नियरेस्ट जोन, पास के जोन को भरें और मेहनत करें। अगर आप इसमें आते हो तो जहां कंपटीशन आप लोगों को लग रहा है कि कम है, फॉर्म कम भरे जा रहे हैं और सीट ज्यादा है, वहां पे आप लोग भरें, है ना। और यहाँ पे अगर सबसे कम तैयारी है तो देखो सबसे कम तैयारी में सिलेक्शन होने के चांस बहुत कम होते हैं, और वो भी इतनी कम वैकेंसी के ऊपर। और इस बार वैकेंसी इंक्रीज होने के चांस भी कम लग रहे हैं, क्योंकि अगले साल कैलेंडर उन्होंने बता दिया है कि आएगा, तो इसलिए उस उसमें भी वैकेंसी उनको देनी पड़ेगी। तो उम्मीद यहाँ पर मुझे कम लग रही है, हो सकता है कि कुछ वैकेंसी बढ़ जाए, लेकिन अभी फिलहाल के लिए ये चांस कम लग रहा है, तो इनको मेहनत करनी चाहिए। अगर ये भी वही चीज है कि अगर कहीं पर भी नौकरी चाहिए फिर तो कम कॉम्पिटिशन वाले में फॉर्म भर दो, सीधा सा। ऐसा नहीं कि कॉम्पिटिशन बढ़ जाएगा। अब लास्ट टाइम है, अब डेटा जो भी आ रहा है वो आपको सीधा सीधा पता चल रहा है। तो अगर मैं यहां पर बात करूं अगर मैं यहाँ पे बात करूं कि NTPC अंडर ग्रेजुएट लेवल वाले जो बच्चे हैं उनको कहाँ से फॉर्म भरना चाहिए, तो आप सीधा सीधा देख लो यहाँ पर पर सीट कंपटीशन कम आपको कहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखो लगभग तीन चार सौ तो हर जगह पहुंच चुका है। अगर आप देखिए रांची के अंदर, तो बच्चा रांची के अंदर एक सौ सत्तानवे का कंपटीशन है। अगर आप सेफ जोन में बात करें तो आप रांची से फॉर्म भर सकते हैं। पटना, प्रयागराज, गोरखपुर ये सब रेड जोन है, है ना, क्योंकि बच्चा ज्यादा वहीं से तैयारी करता है तो उसको लगता है कि वहीं से फॉर्म भर दें। भाई अगर मेहनत तगड़ी है तो भर देना, वरना फिर दिक्कत हो जाएगी। या फिर आप यहाँ पर जो है सिलीगुड़ी में, सिलीगुड़ी से आप भर सकते हो। देखो अब आपको सर दूर दूर के आप बता रहे हो, तो दूर दूर अगर जाना है तभी आपका थोड़ा सा सेफ रह पाएगा। और दो सौ चौंसठ आपकी रहने वाली है, मुजफ्फरपुर से आप लोग यहाँ पे फॉर्म भर सकते हो। या फिर इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर देखो पटना में अभी फॉर्म पांच हजार, लेकिन ये बढ़ेगा, बहुत बढ़ेगा, ये ऊपर तक जाएगा, अच्छा खासा कंपटीशन यहाँ पर हो जाएगा। तो बहुत कम जोन ही सेफ जोन अंडर ग्रेजुएट में है। तो अगर आप इनके आधार पे देखें तो मुजफ्फरपुर, पटना, रांची, सिलीगुड़ी, इन जगह पे आप फॉर्म अभी के हिसाब से भर सकते हो। लेकिन मैं आपको यही बोलूंगा कि रांची, सिलीगुड़ी और आप लोगों का मुजफ्फरपुर, यही अभी तक यहाँ पर जो है सेफ जोन है। सेफ जोन का मतलब है कि कंपटीशन कम है। सेफ जोन का मतलब ये नहीं कि सिलेक्शन हो ही जाएगा, वो आपकी खुद की पढ़ाई पर डिपेंड करता है। और जब भी आप जोन को चुनते हो तो आप लोग ये देखें कि अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो आपको जो जोन सही लगता है, आपके पास है, बढ़िया है, वैकेंसी अच्छी, वहां फॉर्म भरो। अगर आप घर से दूर जाके जॉब कर सकते हो तो पर कंपटीशन जहां पर कम हो वहां पर आप जॉब भरें, ठीक है। कैटेगरी में वैकेंसी जरूर चेक करें कितनी है। कई बार हम सिर्फ देख लेते हैं टोटल वैकेंसी कितनी है, तो कैटेगरी वाले में बड़ी दिक्कत आती है। और यहाँ पर जो पोस्ट आप चुनते हो ना, ऐसी चुनो भी सैलरी अच्छी चाहिए तो सैलरी के हिसाब से पोस्ट जो अच्छी सैलरी मिलती है उसको लो। और अगर आपको सुकून ज्यादा चाहिए तो फिर टाइपिस्ट वाली जो पोस्ट होती है उनमें थोड़ा सा बाहर का जो काम है वो कम होता है, है ना। जैसे अगर मैं इसमें आपको सारी की सारी पोस्ट जो है वो दिखाऊं तो आप यहाँ पे देखेंगे किस पोस्ट पे क्या काम आपका रहता है, वो थोड़ा सा मैं आपको आइडिया यहाँ पर दे देता हूँ। जैसे इसके अंदर आप देखेंगे तो सीसीटीसी है, तो सीसीटीसी लेवल थ्री की पोस्ट है, इसमें लगभग आप लोगों को चालीस हजार प्लस सैलरी बन जाती है और पोस्ट भी ठीक है। इसमें क्या है, मेनली पार्सल बुकिंग वगैरह का काम रहता है या फिर टिकट कलेक्टिंग होता है ना, जो स्टेशन के ऊपर अलग से खड़े होते हैं, वो काम होता है इनका। ये दोनों टाइपिस्ट हैं, यानी कि अकाउंट क्लर्क है, जूनियर क्लर्क है, यानी कि क्लरिकल जॉब है, लड़कियों के लिए अच्छी जॉब है, लेवल टू की जॉब है, लगभग वही पैंतीस प्लस इसमें सैलरी बन जाती है, ठीक है, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस। ट्रेन क्लर्क थोड़ा सा नाइट ड्यूटी का काम रहता है, लड़कियों के लिए ज़्यादा सही नहीं है, है ना। और इसके अंदर आप लोगों को ना ट्रेन के आप क्लर्क हो, यानी कि ट्रेन के डब्बे कौन से किधर जाने हैं, कब जुड़ेंगे और कैसे कैसे किसको कहाँ मैनेज करना है, तो वो एक ट्रेन क्लर्क का काम होता है, है ना। तो ये भी लेवल टू की जॉब है, तो इनमें लगभग पैंतीस हजार प्लस सैलरी, इसमें चालीस हजार के आसपास है। तो सीसीटीसी की सबसे ऊपर रखो, उसके बाद आप टाइपिस्ट वाले रख दो दोनों, है ना, और उसके बाद आप ट्रेन क्लर्क को रखो। ये आप इसको इस प्रेफरेंस को भरना लगभग सभी, है ना। और अगर लड़कियां हैं तो आप इन दोनों पोस्ट को पहले रख लो। लेवल थ्री की पोस्ट नहीं है, लेवल टू की है, लेकिन आपको बिल्कुल भी आप मतलब बाहर नहीं जा सकते हो, तो इस तरह से तो आप इन दोनों को पहले रखो, या फिर सीसीटीसी भी आप रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, उसमें भी सेफ जॉब है आराम से, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। अगर आप लोगों को कहानी समझ में आई हो या कोई डाउट आपके मन में हो तो आप मुझे कमेंट करके बताना, मैं उसके बारे में आपको गाइड करने की कोशिश करूंगा। बाकी मेरी जो डेली क्लासेज हैं फ्री ऑफ कॉस्ट इसी चैनल पर चलती हैं, एक बजे पूरा का पूरा मैथ फाउंडेशन मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ। और अगर आप पूरे के पूरे फाउंडेशन कोर्सेज से जुड़ना चाहते हो, जैसे रेलवे के एग्जाम्स के लिए महापैक से जुड़ना चाहते हो जिसमें आपको पूरी की पूरी प्रिपरेशन मिल जाए, या फिर आप किसी सिंगल बैच से जुड़ना चाहते हो, तो इस समय दिवाली सेल आप लोगों की चल रही है, तो आप लोग किसी भी प्रोडक्ट को परचेज करते हो L A B two seven six coupon code लगाओगे, जो भी डिस्काउंट मिल रहा होगा उससे एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिलेगा। कैसे मिलेगा? लैब डॉट लाइव आपको लिखना है अपने गूगल पर, लैब डॉट लाइव आपके सामने वेबसाइट खुलेगी। इस वेबसाइट को खोल के आप जो भी कोर्स चेकआउट करना चाहते हैं यहाँ से कर सकते हैं। जैसे इसमें आप जाओगे तो आप महापैक देखोगे तो रेलवे महापैक है, एसएससी महापैक है, विद बुक्स वाला है, विदाउट बुक्स वाला है, सारे आप चेकआउट कर सकते हो। डिस्काउंट कोड एक ही लगाना है, L A B two seven six. जितने डिस्काउंट यहाँ मिल रहे हैं उससे एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिलेगा। अगर सिंगल कोर्स चाहिए लाइव कोर्स पे जाओ, ये rrb का कोर्स है जंक्शन बॉक्स, इसको आप ले सकते हो, ठीक है, चलेगा। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, शुक्रिया, जय हिंद।